नमस्कार, दिन भर की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ सुरभि। आज इस बुलेटिन में बात होगी आज भी विपक्षी सांसदों पर हुए निलंबन की कार्यवाही की, कांग्रेस संसदीय दल की बैठक में सोनिया गांधी के बयान की। बात करेंगे कांग्रेस की यूपी जोड़ो यात्रा की, अग्निवीर योजना पर बड़े खुलासे की। इसके साथ ही जानेंगे 450 रुपए में गैस सिलेंडर देने के वादे पर क्या बोली सरकार। और बुलेटिन के आखिर में देखेंगे जाने माने कार्टूनिस्ट इरफान की किस खबर पर पड़ी है तिरछी नजर। इसके अलावा और भी कई बड़ी खबरों से आपको करवाएँगे रूबरू, लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। लोकसभा चुनाव को लेकर सीएम नीतीश कुमार ने जेडीयू सांसदों से कही बड़ी बात, कहा आम चुनाव की घोषणा कभी भी हो सकती है, तैयार रहें। लालू और tejashwi yadav को ईडी ने भेजा समन, 22 दिसंबर को पूछताछ के लिए बुलाया, नौकरी के बदले जमीन लेने से जुड़ा हुआ है मामला। ईडी के सामने फिर पेश नहीं होंगे अरविंद केजरीवाल, दिल्ली के सीएम 10 दिन के लिए विपश्यना शिविर के लिए रवाना, शराब घोटाले में ईडी ने दूसरी बार भेजा था समन। गिरावट के साथ बंद हुआ शेयर बाजार, सेंसेक्स 930 अंकों की गिरावट के साथ 17,506 के स्तर पर बंद, निफ्टी भी 302 अंकों की गिरावट के साथ 21,150 के स्तर पर बंद। ये तो थी सुर्खियाँ और अब बात आज की सबसे बड़ी खबर की। संसद की लगातार चौथी बैठक में विपक्षी दलों के सांसदों के निलंबित का दौर चलता रहा। विपक्ष के सांसद विरोध करने पर निलंबित होते रहे तो सरकार एक के बाद एक बिल पेश करने में जुट गई। विपक्ष के सवालों का जवाब नहीं दिया जा रहा है, उल्टा विपक्ष पर ही सवाल उठाया जा रहा है। तो आज क्या कुछ हुआ संसद में, देखिए इस रिपोर्ट में।
संसद में विपक्षी सांसदों को निलंबित करने का सिलसिला थम नहीं रहा है। आज भी दो सांसद सी थॉमस और ए एम आरिफ को लोकसभा से निलंबित कर दिया गया। इसके साथ ही शीतकालीन सत्र में निलंबित किए गए सांसदों की संख्या बढ़कर 143 हो गई है, जिसमें राज्यसभा के 46 और लोकसभा के संतानवे सदस्य शामिल हैं। इतना ही नहीं, जिन सदस्यों को निलंबित किया गया है उनके अधिकार भी छीन लिए गए हैं। लोकसभा सचिवालय की ओर से एक सर्कुलर जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि निलंबित सांसदों में से कोई भी सदस्य संसद में बने चैम्बर, गैलरी और लॉबी में नहीं जा सकेगा। जो सांसद संसदीय समिति के सदस्य हैं वो भी बैठक में शामिल नहीं हो सकेंगे। सदस्य अगर कोई नोटिस देते हैं तो उन्हें भी स्वीकार नहीं किया जाएगा। इस बीच विपक्ष विहीन दिख रही संसद में सरकार धड़ाधड़ विधेयक पेश कर रही है, तो दूसरी ओर टीएमसी सांसद कल्याण बनर्जी के सहारे मोदी सरकार राहुल गांधी की घेराबंदी में जुट गई है। कल्याण बनर्जी का नाम भी निलंबित सांसदों की सूची में शामिल है और मंगलवार को वो संसद के बाहर विरोध प्रदर्शन के दौरान मिमिक्री कर रहे थे। वैसे बनर्जी ने साफ कर दिया है कि वो धनखड़ की मिमिक्री नहीं कर रहे हैं।
लेकिन अगर वो ऐसा मान रहे हैं तो हम कुछ नहीं कर सकते। लेकिन सत्ता पक्ष इसे राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ का अपमान करार दे रहे हैं। और इसी मामले पर जब मीडिया ने राहुल गांधी से सवाल किया तो राहुल गांधी ने कहा कि वहाँ पर सांसद बैठे थे और मैंने उनका वीडियो लिया, मेरा वीडियो फोन में है। हमारे 150 सांसदों को बाहर फेंक दिया, मीडिया इस पर बात नहीं कर रहा। अडानी रफाल पर भी मीडिया बात नहीं कर रहा। बेरोजगारी और महँगाई उसके मुद्दे नहीं हैं। हमारे सांसद दुखी हैं और बाहर बैठे हैं, लेकिन आप मिमिक्री की बात कर रहे हैं। दरअसल विपक्ष संसद की सुरक्षा के मुद्दे पर पीएम या फिर गृह मंत्री में से किसी के बयान की मांग कर रहा है, लेकिन पीएम मोदी और गृह मंत्री अमित शाह संसद के बाहर तो इस मुद्दे को बोल रहे हैं, लेकिन संसद में बोलने को तैयार नहीं हैं।
अब तक 143 सांसद निलंबित हो चुके हैं और सत्र समाप्त होने तक ये संख्या 150 पार जा सकती है। विपक्ष पर चल रही कार्यवाही के बीच आज कांग्रेस संसदीय दल की नेता सोनिया गांधी ने पार्टी संसदीय दल की बैठक बुलाई और देश की वर्तमान दशा पर चिंता भी जताई। तो बैठक में क्या कहा कांग्रेस संसदीय दल की नेता ने, देखिए इस रिपोर्ट में।
लोकसभा चुनाव करीब हैं और चुनावों से पहले सोनिया गांधी ने कांग्रेस संसदीय दल की बैठक बुला ली। बैठक में सोनिया गांधी ने मोदी सरकार की नीतियों पर निशाना साधते हुए कहा कि विविधता भारत की ताकत है, लेकिन बीजेपी एकता की इस भावना को कमजोर कर रही है। देश की एकता को पूरी योजना बनाकर तोड़ने की कोशिश की गई है। कांग्रेस नेता ने संसद में सुरक्षा चूक को लेकर कहा कि तेरह दिसंबर को जो हुआ ये स्वीकार्य नहीं किया जा सकता। इस मामले पर देश को संबोधित करने में पीएम को चार दिन लग गए, वो भी उन्होंने संसद के बाहर किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संसद की गरिमा को गिराया, देश की जनता की उपेक्षा की। विपक्ष संसद की सुरक्षा पर सवाल कर रहा था, लेकिन जवाब देने की जगह सांसदों को निलंबित किया जा रहा है। 18 दिसंबर को कुल 78 सांसदों को निलंबित किया गया, जिनमें लोकसभा से 33 और राज्यसभा से 45 को निलंबित किया गया है। आजादी के बाद पहली बार एक ही दिन में इतने सांसद निलंबित किए गए हैं। अब तक 143 सांसदों को निलंबित किया जा चुका है। बैठक में सोनिया गांधी ने जम्मू कश्मीर से जुड़े विधेयकों को पास कराए जाने के दौरान अमित शाह के बयान को लेकर भी आपत्ति जताई। उन्होंने कहा कि लोग जवाहरलाल नेहरू जैसे महान देशभक्त को बदनाम करने के लिए इतिहास को तोड़ मरोड़ रहे हैं। वे लंबे समय से कैंपेन चला रहे हैं। इस कैंपेन की अगुवाई पीएम और होम मिनिस्टर कर रहे हैं, लेकिन हम डरने या झुकने वाले नहीं हैं। हम सच सामने लाते रहेंगे। सोनिया ने कहा कि हाल ही के विधानसभा चुनावों में हमें उम्मीद के मुताबिक सफलता नहीं मिली। इसकी पार्टी अध्यक्ष समीक्षा कर रहे हैं। समीक्षाओं से जो सबक मिलेंगे वो हम अपनाएँगे। इस समय हमारे सामने बहुत बड़ी चुनौती है, फिर भी मुझे यकीन है कि हमारे साहस और लगातार कोशिशों से हमें सफलता मिलेगी।
सोनिया गांधी ने साफ कर दिया है कि लड़ाई मुश्किल जरूर है, लेकिन हम मिलकर इसे जीतेंगे। और इस लड़ाई को जीतने के लिए कांग्रेस ने तैयारियाँ भी तेज कर दी है। बीजेपी को उसके सबसे मजबूत गढ़ यूपी में घेरने के लिए कांग्रेस ने यूपी जोड़ो यात्रा की शुरुआत कर दी है।
तो क्या कुछ है इस यात्रा को लेकर तैयारी, आइए देखते हैं। लोकसभा चुनावों की तैयारियाँ अब जोर शोर से शुरू हो गई है। कांग्रेस दिल्ली की गद्दी के दरवाजे खोलने के लिए पश्चिमी यूपी के प्रसिद्ध सिद्धपीठ मां शाकंभरी देवी मंदिर से चुनाव का आगाज कर दिया। पार्टी ने 20 दिसंबर भारत जोड़ो यात्रा की तर्ज पर कांग्रेस यूपी जोड़ो यात्रा का आगाज कर दिया है। आपको बता दें कि कांग्रेस की यूपी जोड़ो यात्रा 11 जिलों सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, अमरोहा, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली, शाहजहांपुर, लखीमपुर, सीतापुर और लखनऊ होकर सीतापुर के नैमिषारण्य में समाप्त होगी। कांग्रेस ने 25 दिन का कार्यक्रम भी तैयार कर लिया है। सहारनपुर में गंगोह और देवबंद के ग्रामीण इलाकों में यात्रा भ्रमण करेगी। इसी कड़ी में इस यात्रा का सहारनपुर से आगाज भी कर दिया गया है। आपको बता दें कि हर जिले में दो दिन यात्रा रुकेगी। हर रोज 20 किलोमीटर पैदल यात्रा तय की जाएगी। इसके लिए कई पूर्व सांसदों और प्रमुख चेहरों को भी जिम्मेदारियाँ दी गई हैं। पूर्व केंद्रीय मंत्री प्रदीप जैन आदित्य को सहारनपुर, पूर्व विधायक इमरान मसूद को बिजनौर, पूर्व सांसद जफर अली नकवी को शाहजहांपुर और चार बार के सांसद रवि प्रकाश वर्मा को सीतापुर में प्रभारी बनाया गया है। ये यात्रा यूपी कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय राय के नेतृत्व में हुई। इसमें प्रदेश भर के 300 से अधिक नेता शामिल हुए। अजय राय ने इस यात्रा में शामिल होने के लिए कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी को भी न्योता दिया है। इस यात्रा के लिए एक दिन पहले से ही प्रदेश भर में कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने पहुँचना भी शुरू कर दिया था। भारत जोड़ो यात्रा की तरह कांग्रेस की यूपी जोड़ो यात्रा को मिल रहे समर्थन ने मोदी सरकार को चौंका दिया है। वैसे अभी तक मोदी सरकार ही ऐसे फैसले लेती रही है जिससे लोग चौंकते ही नहीं बल्कि परेशान भी हुए हैं। ऐसा ही एक फैसला भी आया था अग्निवीर योजना को लेकर। यहाँ तक सेना भी सरकार के फैसले पर हैरान रह गई थी और अब इसका खुलासा किया है उस समय के सेना प्रमुख ने।
जब से केंद्र सरकार की तरफ से भारतीय सेना में चार साल के लिए भर्ती करने वाली अग्निपथ योजना की घोषणा हुई है, तभी से लगातार इस योजना के खिलाफ आवाज उठाई जा रही है। इसी बीच पूर्व सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवणे की एक किताब पब्लिश हुई है, जिसमें उन्होंने अग्निपथ योजना को लेकर बड़ा दावा कर दिया है। इसमें उन्होंने लिखा है कि सरकार की अग्निपथ योजना के ऐलान ने तीनों सेनाओं यानी आर्मी, नेवी और एयरफोर्स को चौंका दिया था। साफ है कि योजना सरकार भारतीय सेनाओं के साथ चर्चा करने के बाद लेकर नहीं आई थी, बल्कि अपने तमाम फैसलों की तरह मोदी सरकार ने देश की सेना को भी चौंका दिया था। लेकिन सेना हमेशा अनुशासन का पालन करती है, इसीलिए उसकी ओर से इस योजना के खिलाफ किसी तरह का बयान नहीं आया। तो वहीं इस दावों को लेकर कांग्रेस ने मोदी सरकार पर जमकर निशाना साध लिया है। कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश ने नरवणे के दावे के बाद ये कहा कि अग्निपथ योजना बिना किसी के विचार विमर्श के लाई गई है। दरअसल जनरल मनोज मुकुंद नरवणे 31 दिसंबर 2019 से 30 अप्रैल 2022 तक सेना प्रमुख के रूप में कार्यरत थे। उन्होंने अपनी किताब फॉर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी में लिखा है कि उन्होंने 2020 में पीएम मोदी को टूर ऑफ ड्यूटी स्कीम का प्रस्ताव दिया था। इसमें अग्निवीरों की तरह ही जवानों को कुछ समय के लिए भर्ती करने का सुझाव दिया था, जो सिर्फ इंडियन आर्मी के लिए मान्य था। इतना ही नहीं, किताब में यह भी लिखा गया है कि कुछ समय बाद प्रधानमंत्री कार्यालय यानी पीएमओ अग्निपथ योजना लेकर सामने आ गया। इसमें थल सेना के साथ साथ वायुसेना और नौसेना को भी शामिल कर दिया गया। इस योजना ने आर्मी से ज्यादा वायुसेना और नौसेना को चौंकाया था।
केंद्र के फैसले से सेना की तैयारियों पर भी असर पड़ा होगा, ये तय माना जा रहा है। सेना तो अनुशासन में रहती है, इसलिए अपनी परेशानी सार्वजनिक नहीं करेगी, लेकिन मोदी सरकार की नीतियों से राज्यों को होने वाली परेशानी जरूर तूल पकड़ रही है। बुधवार को पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी पीएम मोदी से मिली थी और बैठक के बाद उन्होंने मोदी सरकार पर जमकर आरोप भी लगाए। तो क्या कहा ममता बनर्जी ने, देखिए इस रिपोर्ट में।
पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री और टीएमसी अध्यक्ष ममता बनर्जी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली बीजेपी सरकार पर हमला बोलते हुए बयान दिया और कहा कि केंद्र बंगाल का बचा हुआ पैसा नहीं दे रहा है, वो गरीबों का पैसा नहीं दे रहे हैं। पश्चिम बंगाल के सीएम ने ये बात पीएम मोदी से आज हुई मुलाकात के बाद कही। पीएम मोदी से मुलाकात के बाद ममता बनर्जी ने बयान दिया और कहा कि टीएमसी के 10 नेता पीएम मोदी से मिल चुके हैं, हमें 100 दिन का बकाया रुपया नहीं मिल रहा है। साल 2022-23 के बजट में इस मद में एक रुपया भी नहीं दिया गया है। इसके अलावा कई और योजनाएं हैं जिसका पैसा हमें नहीं दिया गया है। हमने ये कहा था कि गरीबों का पैसा रोकना ठीक नहीं है। ममता ने इसके साथ ये भी कहा कि बंगाल में आवास योजना की स्कीम बंद कर दी गई है, फाइनेंस कमीशन का पैसा भी नहीं मिल रहा है। मैंने अपनी बात पीएम मोदी के सामने रखी है और उन्होंने कहा है कि हमारे अधिकारी और आपके अधिकारी आपस में मिलकर इस पर बात करेंगे। टीएमसी सांसद कल्याण बनर्जी ने जो उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ की मिमिक्री की, उस पर भी टीएमसी अध्यक्ष ने टिप्पणी करने से इनकार करते हुए कहा कि मैं इस मामले पर बात करने नहीं आई हूं। उन्होंने कहा कि मुझे उम्मीद है कि पीएम मोदी बंगाल में रोके गए पैसे के मुद्दे पर जल्द ही कुछ बड़ा फैसला लेंगे।
बंगाल को केंद्र सरकार परेशान कर रही है। वैसे सिर्फ ममता ही निशाने पर नहीं है, दूसरे विरोधी दल भी निशाने पर हैं। मध्य प्रदेश में मोहन यादव की सरकार को बने एक सप्ताह ही हुआ है, लेकिन सरकार के एक फैसले से विधानसभा में हंगामा मचा हुआ है। कांग्रेस महापुरुषों के अपमान का आरोप लगा रही है। तो क्या है मोहन यादव सरकार का फैसला जिस पर मचा हुआ है हंगामा, देखिए ये रिपोर्ट। एमपी में बनी नई नवेली सरकार के पहले ही विधानसभा सत्र में हंगामा बरपा हुआ है। मध्य प्रदेश विधानसभा सत्र का तीसरा दिन गहमा गहमी भरा रहा। विधानसभा से पंडित जवाहरलाल नेहरू की तस्वीर हटाने को लेकर विपक्षी सदस्यों ने धरना प्रदर्शन किया। इधर सर्वसम्मति से विधानसभा अध्यक्ष चुने गए नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा कि कमेटी बनाऊँगा, कमेटी अभी से विचार विमर्श करेगी। जबकि नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंघार ने कहा कि कोई कमेटी बनाने की जरूरत नहीं है, अध्यक्ष इस पर निर्णय लें। दरअसल अभी तक विधानसभा में विधानसभा अध्यक्ष की कुर्सी के पास पंडित जवाहरलाल नेहरू की तस्वीर लगी हुई थी, जिसे हटाकर वहां बाबा साहब अंबेडकर की तस्वीर को लगा दिया गया है, जिसे लेकर कांग्रेस के अंदर नाराजगी दिखाई दे रही है। सुबह कांग्रेस विधायक पंडित जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, अंबेडकर और सरदार पटेल की फोटो लेकर गांधी प्रतिमा के पास धरने पर बैठ गए।
फिलहाल ये साफ है कि ये टकराव आगे भी बना रहेगा, क्योंकि विधानसभा अध्यक्ष की कमेटी बनाए जाने के प्रस्ताव को विपक्ष ने नामंजूर कर दिया है। दरअसल आज विधानसभा अध्यक्ष के चुनाव के बाद राज्यपाल का अभिभाषण भी हुआ, लेकिन ये पहली बार है जब विधानसभा की शुरुआत ही विवाद के साथ हुई है। नेहरू से बीजेपी को परेशानी है, ये संसद से विधानसभा तक दिखाई दे रहा है, लेकिन जनता की परेशानी पर बीजेपी की नजर पड़ती नहीं दिख रही है। विधानसभा चुनाव जीतने के लिए बीजेपी ने वादा किया था कि वो लोगों को 450 रुपए में गैस सिलेंडर देगी। जनता ने बीजेपी पर भरोसा किया, उसे वोट देकर जिता भी दिया, लेकिन अब बीजेपी अपने रंग बदलती दिख रही है। क्या है खबर, देखिए ये रिपोर्ट।
संसद के मौजूदा शीतकालीन सत्र के दौरान सरकार ने राज्यसभा में कहा कि 450 रुपए में एलपीजी सिलेंडर देने का उसका कोई इरादा नहीं है। भारत सरकार की तरफ से ऐसी कोई घोषणा नहीं की गई है। राज्यसभा में प्रश्नकाल में पूछे गए एक सवाल के जवाब में पेट्रोलियम राज्य मंत्री रामेश्वर तेली ने ये बातें कही है। दरअसल हाल ही में हुए पाँच राज्यों के विधानसभा चुनावों में बीजेपी ने राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में विशाल जीत हासिल की, जिसके बाद इन राज्यों में बीजेपी ने अपना मुख्यमंत्री भी नियुक्त कर दिया है। लेकिन राज्यसभा में केंद्र सरकार के एक जवाब के बाद सोशल मीडिया पर लोग बीजेपी को उसके चुनावी वायदों की याद दिला रहे हैं। राज्यसभा में सांसद जावेद अली खान ने सवाल पूछकर राजनीतिक गलियारे में हलचल पैदा कर दी है। उन्होंने सवाल किया कि क्या केंद्र सरकार ने हाल ही में राजस्थान में 450 रुपए में एलपीजी सिलेंडर देने की घोषणा की है, या केंद्र सरकार यूपी समेत पूरे भारत में 450 रुपए में एलपीजी सिलेंडर देने की सोच रही है। राज्यसभा सांसद जावेद अली खान के सवालों का जवाब देते हुए पेट्रोलियम राज्य मंत्री ने सदन में कहा कि भारत सरकार ने राजस्थान में 450 रुपए में एलपीजी सिलेंडर देने की कोई घोषणा नहीं की है। आपको बता दें कि बीजेपी ने अपने चुनाव घोषणा पत्र में 450 रुपए में गैस सिलेंडर देने का वादा किया था। गहलोत सरकार ने उज्ज्वला परिवारों को 500 रुपए में सिलेंडर देना शुरू किया था। गहलोत राज में राज्य सरकार ही सब्सिडी का पैसा वहन करती थी। अब राज्य में बीजेपी की सरकार है। 450 रुपए में सिलेंडर देने की योजना पर बचा हुआ पैसा आगे भी राज्य सरकार को ही देना होगा। केंद्र सरकार इसमें कोई मदद नहीं देगी। अब सवाल उठता है कि 450 रुपए में एलपीजी सिलेंडर देने का मुद्दा आया कहां से? दरअसल हाल ही में पाँच राज्यों राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और मिजोरम में विधानसभा चुनाव हुए हैं। राजस्थान में बीजेपी ने अपने घोषणा पत्र में पीएम उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को 450 रुपए में सिलेंडर देने का वायदा किया था। मध्य प्रदेश में भी बीजेपी ने अपने घोषणा पत्र में 450 रुपए में सिलेंडर देने का वायदा किया था। इन दोनों राज्यों में बीजेपी सरकार के गठन के बाद से ही ये सवाल उठने लगा है कि क्या राजस्थान और मध्य प्रदेश समेत पूरे देश में प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को चार रुपए में एलपीजी सिलेंडर मिलेगा, जिस पर केंद्र सरकार ने साफ मना कर दिया है कि सरकार की तरफ से ऐसी कोई घोषणा नहीं की गई थी। वैसे आपको बता दें कि फिलहाल केंद्र सरकार प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को 603 रुपए में सिलेंडर उपलब्ध करा रही है। राजस्थान, मध्य प्रदेश में बीजेपी ने चुनावी घोषणा में पीएम उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को 450 रुपए में सिलेंडर देने का वायदा किया था। ऐसे में अब सवाल उठ रहे हैं कि राजस्थान में 450 रुपए में सिलेंडर देने के वायदे का अब क्या होगा? क्या इस दाम पर एलपीजी के सिलेंडर मिलेंगे या नहीं? अब देखना होगा कि बीजेपी का ये वायदा पूरा होता है या फिर और वादों की तरह ही जुमला साबित होता है।
और बुलेटिन के आखिर में देखिए कि जाने माने कार्टूनिस्ट इरफान की किस खबर पर पड़ी है तिरछी नजर।
विपक्ष के निलंबित सांसद जहां संसद के बाहर उपराष्ट्रपति का मजाक उड़ा रहे थे, वहीं सरकार ने आज दो और विपक्षी सांसदों को बाहर का रास्ता दिखा दिया है। इतने थोक निष्कासन के बाद में एक बात तो जरूर है, एकदम से गर्म हो गया टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा के निष्कासन का मामला एकदम से गायब हो गया है। है ना ये भी एक मास्टर स्ट्रोक? आज।
बहुत बहुत शुक्रिया इरफान जी। तो आज इस बुलेटिन में इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।